नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। एक और नया ताज़ा अपडेट, लेटेस्ट न्यूज़ आप सभी pension धारकों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। जैसे कि आप नोटिफिकेशन में देख रहे हैं, अपने गांव व शहर की pension सूची देखें। जी हां, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको तरीका बताने जा रहे हैं कि आप अपने गांव या शहर की pension list कैसे निकाल सकते हैं, नई pension सूची में ये कैसे देख सकते हैं कि अभी तक कितनी किस्त का पैसा हस्तांतरण सरकार की तरफ से किया गया है। आज की यह जानकारी सभी दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था और तलाकशुदा pension धारकों के लिए है। देखिए, आप किसी भी राज्य के pension धारक हो सकते हैं। हरियाणा, पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, किसी भी राज्य के सभी राज्य के pension धारकों के लिए आज की यह एक महत्वपूर्ण जानकारी है। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, ऑनलाइन अपना pension list चेक करने के लिए, देखने के लिए सबसे पहले आपको इस प्रकार से अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है, जिस प्रकार से हमने ओपन किया हुआ है। अब जिस राज्य के आप निवासी हैं, सबसे पहले आप उस राज्य का नाम डालिए। मान लीजिए, देखिए एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर हम दो से तीन राज्य के नाम बताएंगे किस प्रकार से आप लिस्ट देख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले हम लिख लेते हैं यूपी pension. अब देखिए, जैसे हमने लिखा यूपी pension, जी हाँ, यूपी pension हमने यहाँ पर लिखा और इसको लिखकर सर्च किया। अब जैसे हमने सर्च किया, हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं S S P U P dot G O V dot in, यह है उत्तर प्रदेश की pension पोर्टल है, ऑफिशियल वेबसाइट है जिस पर हमने क्लिक किया। अब यहाँ पर देखिए लिखा आ चुका है एकीकृत सामाजिक pension पोर्टल। अब इसको यहाँ पर क्लिक करके आप कट कर सकते हैं। वैसे इसमें लिखा है फैमिली आईडी, एक परिवार एक पहचान, सभी परिवारों को मिलेगी फैमिली आईडी। लोक कल्याणकारी योजनाओं के माध्यम से आर्थिक एवं सामाजिक उन्नति। ठीक है, आप इसको कट कर सकते हैं यदि आपको आवश्यकता नहीं है। और देखिए यहाँ पर आपको लिखा आ चुका है, आप पढ़ सकते हैं। इस राज्य में देखिए चार प्रकार की pension है जो कि लाभार्थियों को दी जाती है, जो पात्र pension धारक है। किस प्रकार से हैं देखिए, एक तो है वृद्धावस्था pension योजना जो साठ साल या Oldage pension का लाभ ले रही हैं। एक है निराश्रित महिला pension. निराश्रित महिला pension उन महिलाओं को दी जाती है जो तलाकशुदा है या विधवा है या परित्यक्ता है, उनको ये pension सरकार तरफ से दी जाती है। और यदि हम बात करें देखिए दिव्यांग में, तो यहाँ पर एक है दिव्यांग pension योजना और एक है कुष्ठ अवस्था pension योजना। यहाँ पर हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जो कुष्ठ अवस्था pension लाभार्थी हैं उनको तीन हज़ार रुपये प्रति महीना pension राशि ये उत्तर प्रदेश सरकार दे रही है। हालांकि जो तलाकशुदा महिलाएं हैं, विधवा महिलाएं हैं, दिव्यांग है और Oldage pension धारक हैं, इनको एक हज़ार रुपये प्रति महीना pension दी जाती है। तिमाही ये pension सरकार लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र करती है। अब देखिए तिमाही pension हो जाती है तीन हज़ार रुपये, जो कि ये तिमाही pension इनको मिल रही है। बात करते हैं लिस्ट किस प्रकार से चेक कर सकते हैं। अब देखिए जिस भी आप pension का लाभ ले रहे हैं उसका आपको चुनाव करना है। मान लीजिए आप लाभ ले रहे हैं, देखिए इन सभी का तरीका एक जैसा ही है, तो स्टेप बाय स्टेप आपको समझना है। यहाँ पर हम क्लिक करते हैं योजना के विषय पर, सभी के नीचे लिखा है योजना के विषय पर। यदि आप वृद्ध यानी कि वृद्धावस्था pension का लाभ ले रहे हैं तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है, और यदि आप दिव्यांग या कुष्ठ अवस्था pension का लाभ ले रहे हैं तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है, और यदि आप निराश्रित यानी कि तलाकशुदा vidhwa pension योजना का लाभ ले रहे हैं तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तरीका एक जैसा ही है, तो हमने इस पर क्लिक किया। अब जैसे हमने इस पर क्लिक किया, ये हमारे सामने इस प्रकार से पेज ओपन हो चुका है। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं, यहाँ पर देखिए पेंशनर सूची 2024-25, ये ही एक करंटली सेशन चल रहा है pension का। और यदि आप नीचे देखिएगा तो ये पुराना है, तो जो नया है इस पर हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। इस पर हमने क्लिक किया। अब जैसे हमने इस पर क्लिक किया, देखिए आप पढ़ सकते हैं निराश्रित महिला pension, महिला कल्याण विभाग, उत्तर प्रदेश सरकार, ये यहाँ पर लिखा आ चुका है। अब देखिए यहाँ पर आप ये देख रहे हैं जनपद का नाम है। उत्तर प्रदेश में पिछहत्तर ज़िले हैं, तो प्रत्येक ज़िले का यहाँ पर आप नाम देख सकते हैं। अब इसमें से जो भी आपका ज़िला है उसका आप चुनाव कर दीजिए। हमने किसी एक पर क्लिक किया और यहाँ से जितने ग्रामीण क्षेत्र के pension धारक हैं उनको यहाँ पर विकास खंड का चुनाव करना है, जो उनका विकास खंड। और जितने भी शहरी क्षेत्र के pension धारक हैं यहाँ पर क्लिक करके उनको अपना नगर निकाय का चुनाव करना है। लिस्ट में से अपना नगर निकाय देख लेना है। अब दोनों का तरीका जैसे ही है, ग्रामीण क्षेत्र का भी और शहरी क्षेत्र का भी, तो यहाँ पर किसी हम एक विकास खंड का चुनाव कर लेते हैं। चलिए हमने इसका चुनाव किया और प्रोसेस चल गई है। अब यहाँ पर आने के बाद जो भी आपका ग्राम पंचायत है इस पर यहाँ पर आप क्लिक कर दीजिएगा। जी हाँ, हम किसी एक ग्राम पंचायत का चुनाव कर लेते हैं। हमने क्लिक किया और अगला पेज हमारे सामने ओपन ये हो चुका है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर आप चार क्वार्टर देख रहे होंगे।
ये पहला क्वार्टर है, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, यानी कि एक वर्ष में चार बार pension ट्रांसफ़र की जाती है। चार किस्तों में ये pension का पैसा सरकार ट्रांसफ़र करती है। अब जो पहली किस्त है, पहली किस्त में तीन महीने इसमें मिलेंगे, तीन महीने इसमें, तीन महीने इसमें और तीन महीने इसमें। अब देखिए ये छः महीने और ये छः महीने, यानी कि बारह महीने कंप्लीट हो चुके हैं और एक साल में बारह ही महीने होते हैं। तो आप कह सकते हैं तिमाही pension इस राज्य में सरकार दे रही है। अभी तक इस राज्य में अप्रैल, मई, जून महीने की pension यहाँ पर आप ऑनलाइन देख रही हैं, इस क्वार्टर वन में अपडेट की गई है। और वर्तमान में सरकार जो pension ट्रांसफ़र कर रही है वह अप्रैल, मई, जून महीने की है, जो कि जब तक सभी को pension नहीं मिलेगी तो pension पोर्टल पर अपडेट नहीं की की जाएगी। जब तक सभी दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था सभी को pension दी जाएगी, तो जैसे ही pension सभी को मिल जाएगी तो लिस्ट भी अपडेट कर दी जाएगी। देखिए, यदि हम बात करें विधवा महिला, तलाकशुदा महिलाओं को, तो 32 लाख से अधिक उत्तर प्रदेश में इन pension धारकों की संख्या है। सभी को pension दी जाएगी, लिस्ट बनाई जाएगी और फिर इस पोर्टल पर अपडेट कर दी जाएगी। pension तो दे दी गई है, लेकिन अभी तक लिस्ट को अपडेट नहीं किया गया। जल्द ही क्वार्टर टू की भी लिस्ट अपडेट हो जाएगी। अभी तक यहाँ पर आप देख रहे हैं कि अप्रैल, मई, जून महीने की pension आपको इस महीने में देखने को मिलेगी, अप्रैल, मई, जून महीने की। और यहाँ पर जुलाई, अगस्त, सितंबर महीने की pension देखने को मिलेगी। इसमें जुलाई, अगस्त, सितंबर, इसमें अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर महीने की, और इसमें दिसंबर के बाद जनवरी, फरवरी, मार्च महीने की। तो इस प्रकार से ये pension सेशन है 2024-25 का। इस प्रकार से आपको pension इस क्वार्टर में, इन क्वार्टर्स में आपको देखने को मिल जाएगी। ये क्वार्टर वन है, क्वार्टर टू, क्वार्टर थर्ड। आप कह सकते हैं ये किस्त पहली है, ये किस्त दूसरी, ये किस्त तीसरी और ये किस्त यहाँ पर चौथी है। तो यदि आप लिस्ट में देखना चाहते हैं तो यहाँ पर हम क्लिक कर लेते हैं। देखिए इस गांव में उनतीस pension धारक हैं जिसका हमने चुनाव किया। अब देखिए उनतीस pension धारक हैं जिनको तलाकशुदा, वृद्धावस्था, माफ़ कीजिएगा, तलाकशुदा और विधवा pension दी जा रही है। अब देखिए लिस्ट में यहाँ से आप नाम चेक कर सकते हैं। सबसे पहले रजिस्ट्रेशन संख्या है, यहाँ पर पेंशनर्स का नाम है और यहाँ पर पिताजी का नाम है। किस प्रकार से आपको चेक करना है, सबसे पहले यहाँ पर आपको इस प्रकार से लिस्ट में अपना नाम देखना है और आपके नाम के बराबर में ये आपके पिता या पति का नाम देखने को मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ से आप अपना मोबाइल नंबर की लास्ट डिजिट चेक कर सकते हैं और यहाँ पर एड्रेस किसी का अपडेट है, किसी का अपडेट नहीं है। तीन हज़ार रुपये यहाँ पर सभी को pension मिल रही है और ये आप चेक कर सकते हैं आपके आधार लिंक बैंक खाते में निराश्रित महिला pension की धनराशि सफलतापूर्वक हस्तांतरित कर दी गई। कृपया अपने आधार लिंक बैंक खाते को चेक करें।
अब देखिए ये पूरी लिस्ट यहाँ पर हमारे सामने ओपन हो चुकी है। यदि आप उत्तर प्रदेश राज्य के pension धारक हैं, दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था या तलाकशुदा में से किसी भी एक pension का लाभ लेने तो इस प्रकार से आप अपना pension list में नाम देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं कि अभी तक कितनी किस्त का पैसा पोर्टल पर अपडेट किया गया है और वह पैसा आपको मिला या फिर नहीं मिला। अब देखिए बात करते हैं अन्य राज्य के बारे में। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सरकार pension आपको दो तरह से देती है। एक तो होता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट, जिसमें आपको Indira Gandhi national old age pension scheme है, ये केंद्र सरकार की तरफ से pension योजना चलाई गई है। एक है Indira Gandhi national disability pension scheme. एक pension और है जिसका नाम है Indira Gandhi national widow pension scheme. ये केंद्र सरकार की देखरेख में pension योजनाएं चलाई जा रही है जो कि सभी राज्य में चल रही है। ये तो देखिए केंद्र सरकार की pension योजना है और एक है राज्य सरकार की तरफ से चलाए गए pension योजना। और कुछ ऐसे pension धारक हैं जो राज्य सरकार की pension का लाभ ले रहे हैं और कुछ ऐसे pension धारक हैं जिनको राज्य सरकार प्लस केंद्र सरकार pension दोनों को दे रही है। जैसे कि आपका उत्तराखंड राज्य हो चुका है, आपका राजस्थान राज्य है, आपका मध्य प्रदेश राज्य है और भी अन्य राज्य हैं जिनमें दोनों को यानी कि दोनों सरकार उनको pension का अंशदान देती है। और देखिए यहाँ पर यदि आप चेक कीजिएगा एन एस ए पी, चलिए हम लिख लेते हैं एन एस ए पी, ये हमने लिखा और इसको हमने इसको लिखकर सर्च कर लेते हैं एन एस ए पी। अब देखिए यहाँ पर आप ये पढ़ सकते हैं एन एस ए पी, इसमें आपको आप किसी भी राज्य के pension धारक हो, सभी राज्य के लिस्ट यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। और इस वीडियो का यहाँ पर आप देख रहे हैं, हमने इस पर पहले ही एक वीडियो बनाई गई है, इस वीडियो पर आप क्लिक कर दीजिए, स्टेप बाय स्टेप इसमें तरीका समझ सकते हैं। इसमें तरीका बताया गया है कि pension list कैसे देखी जाती है, किस प्रकार से लिस्ट में भी आप अपना नाम चेक कर सकते हैं। और देखिए यदि हम बात करें अन्य राज्य के बारे में, जैसे कि आपका हरियाणा है, तो कुछ ऐसे pension धारक है जिसमें लिस्ट नहीं बनाई जाती, केवल और केवल pension धारक अपनी ही जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर हम सर्च करते हैं haryana pension या फिर pension स्टेटस, जी हाँ pension स्टेटस, जैसे हमने इसको सर्च किया और देखिए यहाँ पर लाभार्थी pension देखे पर आ चुका है, इस पर आप क्लिक कर दीजिए।
हमने जैसे इस पर क्लिक किया और देखिए यहाँ पर आप अपने यदि आईडी नंबर से चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक कर दीजिए, अपने अकाउंट नंबर से चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक कर दीजिए, अपने आधार नंबर से देखना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करके यहाँ पर अपना आधार नंबर दर्ज कर दीजिए। इसके बाद व्यू डिटेल दिया गया है, यहाँ पर आप क्लिक कर दीजिएगा। इस प्रकार से हरियाणा राज्य के दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था केवल और केवल अपना ही pension पेमेंट स्टेटस चेक कर सकते हैं। और यदि कोई बिहार राज्य के pension धारक है तो उनको लिखना है ई लाभार्थी, ई लाभार्थी एल ए बी, दोबारा से लिख लेते हैं E L A B H A R T H I, ये लिखना है और आपको सर्च करना है। देखिए यहाँ पर ये ऑटोमेटिक पूरा सर्च हो तो हो चुका था ई लाभार्थी डॉट बी आई एच यानी कि Bihar N I C dot in, और हम डायरेक्ट ये विजिट हो चुके हैं। आप पढ़ सकते हैं बिहार सरकार ई लाभार्थी एक pension पोर्टल है। तो जितने बिहार राज्य के pension धारक हैं यहाँ पर क्लिक करके उनको अपना फाइनेंशियल ईयर का चुनाव करना है और यहाँ पर क्लिक करके देखिए, यहाँ पर क्लिक करके बेनिफिशियरी आईडी नंबर जो है, बेनिफिशियरी आईडी नंबर से चेक कर सकते हैं, अकाउंट नंबर से या आधार नंबर से, जिससे देखना चाहे उसका चुनाव कर दीजिए। मान लीजिए आप अपने आधार नंबर से चेक करना चाहते हैं, आधार नंबर का चुनाव कीजिए और यहाँ पर आधार नंबर दर्ज कीजिएगा और सर्च के आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ से pension धारक अपना केवल अपना ही pension list चेक कर सकते हैं, अपनी इंफॉर्मेशन प्राप्त कर सकते हैं। देखिए आप किसी भी राज्य के pension धारक हो, किस प्रकार से pension list चेक की जाती है, यदि आपको तरीका समझ आ गया तो आप इस प्रकार से चेक कीजिए। और यदि आपको अभी मालूम नहीं हुआ है कि pension list किस राज्य के आप देखना चाहते हैं, किस राज्य के आप निवासी हैं, आप हमें कमेंट कर दीजिएगा, हम उस राज्य के ऊपर एक नया वीडियो लेकर आएंगे और हम आपको बताएंगे कि आप कैसे अपने राज्य के लिस्ट में यहाँ पर लिस्ट अपनी चेक कर सकते हैं गांव व शहर की। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी जानकारी पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।